Hello friends, welcome to all study point RC YouTube channel पर आपका हार्दिक स्वागत है। तो आज हम बात करेंगे एंटोनिम के पार्ट टू में, और ऐसे हमारी ये चार नंबर वीडियो है जिसमें हम बात करेंगे एंटोनिम के बारे में। तो हम ये पीडीएफ को कहाँ तक कर लिया था, ये हमें कॉन्क्यूर तक कर लिया था, सहमत होना, एग्री डिसएग्री ये बता दिया था आपको। <clears throat> अगला वर्ड क्या है अब? अगला वर्ड है कंट्रोवर्शियल। कंट्रोवर्शियल याद आया कंट्रोवर्शियल से? कंट्रोवर्सी ते हाई रेट चलोगी, ये तू करेगा तो तेरे की दो सौ पचानवे रेट मिलोगी, ठीक है। मतलब कंट्रोवर्शियल मतलब विवाद, सिद्धू मूसेवाला का सॉन्ग है उसमें ये आता है कंट्रोवर्शियल। जो अधिकतर पंजाबी सॉन्ग होते हैं उसमें इंग्लिश का यूज होता है और हम ध्यान नहीं देते और मज़े मज़े में गाने सुन लेते हैं, ठीक है, लेकिन उन पर भी ध्यान दिया करो। कंट्रोवर्शियल, कंट्रोवर्शियल क्या होता है? विवादास्पद, जो विवाद में चल रहा है। तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? अनडिस्प्यूटेड, अनडिस्प्यूटेड, अनडिस्प्यूटेबल। ये तो इसका एडजेक्टिव बनाकर दे दिया इन्होंने, क्या बनाकर दे दिया? एडजेक्टिव बनाकर दे दिया, ठीक है। एग्रीमेंट एक समझौता हो गया, ठीक है, इसके एंटोनिम हो जाएंगे। इसके कंट्रोवर्शियल के सिनोनिम क्या हो जाएंगे? डिसएग्रीमेंट और डिस्प्यूटेड, डिस्प्यूटेड, ठीक है। अगला वर्ड देखिए, अगला वर्ड क्या है? डिनाउंस। डिनाउंस क्या होता है? निंदा करना, एक तरीके से, एक तरीके से अपन बोल सकते हैं आरोप लगाना, निंदा करना, क्रिटिसाइज करना। क्या? क्रिटिसाइज करना, क्रिटिसाइज करना, ठीक है। तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? एंटोनिम हो जाएगा किसी की प्रशंसा करना, प्रेज, प्रशंसा करना, कॉम्प्लीमेंट करना, प्रेज, प्रशंसा करना, ठीक है, ये इसका एंटोनिम हो जाएगा। इसका एक और क्या हो जाएगा antonym? Affluence, affluence, A double P L U N C E, ठीक है, ये इसका एंटोनिम हो जाएगा। अगला वर्ड क्या है? डेंस। डेंस क्या होता है? घना। अपन बोल देते हैं ना, कहीं घूमने जाते हैं तब डेंस जंगल, डेंस जंगल, इसका मतलब क्या है? घना जंगल, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं? घना जंगल। इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? सपार्स। इसको रूमी भी बोल सकते हैं आप, रूमी, जिसमें क्या हो? जगह हो, जिसमें क्या हो। अगला वर्ड क्या है? अगला वर्ड है डिटेस्ट। डिटेस्ट क्या होता है? घृणा करना, डिसलाइक। क्या? डिसलाइक। डिसलाइक क्या हो गया? इसका सिनोनिम हो गया। तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? लाइक करना, एडहोर करना, यानी पसंद करना, पसंद करना, ठीक है। डिस्टेंट क्या होता है? डिस्टेंट, डिस्टेंट किससे वर्ड बना है? डिस्टेंस से बना है। डिस्टेंस क्या होता है? दूरी। आपने फिजिक्स में पढ़ा होगा, डिस्टेंस क्या होता है? दूरी होता है, ठीक है। तो डिस्टेंट क्या हो गया? दूर। क्लोज, क्लोज पास, आप बोल सकते हो ये मेरे क्लोज फ्रेंड है, यानी आपसी घनिष्ठ मित्र है, ठीक है। इसमें आप बोलते हैं क्लोज फ्रेंड, ठीक है।
अगला वर्ड क्या है? अगला वर्ड है डाइवल्यूग। डाइवल्यूग क्या होता है? भेद खोलना। आप देखते हो घरों में, घरों में या अपने आसपास मोहल्ले में देखते हो, कहता है कि मेरी तू चुगली मत कर देना, लेकिन वो क्या है, दूसरों के आगे आकर सब बातें उसकी बता देता है, लेकिन उसके क्या कर दिया उसने, भेद खोल दिया, उसके सारी बातें बता दी, मतलब भेद खोल दिया। क्या खोल दिया? भेद खोल दिया, ठीक है। तो इसका क्या हो जाएगा एंटोनिम? कंसील। कंसील करना मतलब हाइड, छिपाना एक तरीके से। क्या? छिपाना, छिपाना, कंसील करना, हाइड करना, ठीक है। ये क्या हो गया इसका एंटोनिम हो गया। अगला वर्ड क्या? एविडेंट। एविडेंट क्या होता है? प्रत्यक्ष, प्रत्यक्ष रूप से, ठीक है। तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? एविडेंट मतलब स्पष्ट या प्रत्यक्ष रूप से बोल सकते हैं। इसका ओबिशियस भी होता है, इसका सिनोनिम ओबिशियस, ओबिशियस, ठीक है। इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? आप बोल सकते हैं V A G U vague, अस्पष्ट, ठीक है, ओबस्क्यूर और डाउटफुल, जिसमें संदेह हो आपको, आपके स्पष्ट नहीं आए, यानी मिसअंडरस्टैंडिंग बोल सकते हो। एक वर्ड क्या है? मिसअंडरस्टैंडिंग, मिसअंडरस्टैंडिंग, ठीक है, मिसअंडरस्टैंड, ठीक है, ये वर्ड आपका हो गया। अगला वर्ड क्या है? एक्सपेंड करना। एक्सपेंड वही फिजिक्स का आ गया इसमें, एक्सपेंड। आप स्प्रिंग को क्या करते हो? एक्सपेंड करते हो। स्प्रिंग को क्या करते हो आप? एक्सपेंड करते हो, मतलब उसका फैलाव, विस्तार, ठीक है। तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? कॉन्ट्रैक्ट। कॉन्ट्रैक्ट वो सिकुड़ना, कॉन्ट्रैक्ट करना। श्रिंक, आप कपड़ों को निचोड़ते हो जब क्या होता है वो सिकुड़ जाते हैं, मतलब श्रिंक हो जाते हैं वो, ठीक है, कॉन्ट्रैक्ट हो जाते हैं। अगला वर्ड क्या है? फर्टाइल। फर्टाइल क्या होता है? उपजाऊ भूमि, उपजाऊ भूमि, उपजाऊ भूमि। और इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? इसका एक और सिनोनिम है productive, productive, D U C A T I V, productive. Productive क्या हो गया? फर्टाइल का सिनोनिम हो गया। अगला वर्ड क्या है इसमें? बैरन। बैरन क्या होता है? बंजर भूमि होती है, ठीक है, जो फर्टाइल नहीं होती है भूमि, ठीक है। अब अगला वर्ड क्या है? अगला वर्ड है ग्रोटेस्क्यू। ग्रोटेस्क्यू, ग्रोटेस्क्यू क्या होता है? विकृत या कुरूप। इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? अट्रैक्टिव। ग्रो ग्रोस्टिक्यू को एक तरीके से हम बोल सकते हैं रिफ्लेक्शन। क्या? रिफ्लेक्शन, अट्रैक्शन और रिफ्लेक्शन, ये क्या हो गए? एक दूसरे के एंटोनिम हो गए। नेचुरल, आकर्षक या साधारण, नेचुरल, नेचुरल भी आपको इसको बोल सकते हैं, ठीक है। अगला वर्ड क्या है? ह्यूमिलिटी। ह्यूमिलिटी क्या होता है? विनम्र स्वभाव का ये व्यक्ति।
विनम्र स्वभाव का ये व्यक्ति, इसका क्या हो जाएगा? अहंकार। अहंकार मतलब एरोगेंट। क्या? एरोगेंट। एरोगेंट से बना है वर्ड एरोगेंस। एरोगेंस है नाउन, ए एन सी लगा इसके नाउन, और एरोगेंट क्या है? एडजेक्टिव। एरोगेंट क्या है? एडजेक्टिव, ठीक है। और क्या होता है? प्राइड। प्राइड मतलब घमंड, अहंकारी व्यक्ति, ठीक है। वेनिटी, वेनिटी भी क्या होता है? घमंड होता है, ठीक है। अगला वर्ड क्या है? इमाक्यूलेट। इमाक्यूलेट क्या होता है? बेदाग, जिस पर कोई दाग न हो। वो तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? फिदी। फिदी मतलब गंदा, फिदी मतलब गंदा। मिजी और फाउल। फूल ऐसे तो होता है मूर्ख, लेकिन इसके वर्ड के हिसाब से हम इसको गंदा भी बोल सकते हैं, ठीक है। अगला वर्ड क्या है? इम्पीड। इम्पीड क्या होता है? बाधा, ऑब्स्टेकल। क्या? ऑब्स्टेकल। मैंने आपको सिनोनिम की क्लास में ये वर्ड पढ़ाया था, ऑब्स्टेकल, यदि आपने ध्यान दिया होगा, ठीक है। तो इसका क्या हो जाएगा? बाधा डालना, इम्पीड करना, रुकावट। तो इसका क्या हो गया? एडवांस, फैसिलिटेट, एक्सपीडाइट, ये मतलब प्रगति करना, प्रगति करना, ठीक है। एक्स एक्सपीडाइट, देखो ये पॉजिटिव वर्ड है, एक्सपीडाइट मतलब आगे बढ़ना, एक्सपीडाइट, एक्सपीडाइट मतलब आगे बढ़ना, एडवांस, एडवांस रहोगे तभी आप में कोई बाधा नहीं आएगी। फैसिलिटेट, आपको फैसिलिटी मिलेगी तभी क्या होगी, आपकी बाधा तो मिटेगी, ठीक है। अगला वर्ड क्या है? इम्प्रो, इम्प्रोम्पटू। इम्प्रोम्पटू, इम्प्रोम्पटू क्या होता है? बिना पहले सोचे हुए, ठीक है। मतलब without planning you can any any work in your school life, college life and the other extra activity you have done in your life, that is impromptu, impromptu, ठीक है। इसका क्या होता है? बिना पहले सोचे, ठीक है। तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? प्री प्रिपेयर, प्री प्रिपेयर मतलब पहले से ही तैयार, प्लान, प्लानिंग कर रखी है, ठीक है। प्री मिटेडेड, प्री मिटेडेड, ठीक है। ये इसके क्या हो जाएंगे? एंटोनिम हो जाएंगे। अगला वर्ड क्या है? इंसाइट। अगला वर्ड क्या है? इंसाइट। इंसाइट क्या होता है? उत्तेजित करना। इंसाइट वर्ड का मतलब क्या होता है? उत्तेजित करना, ठीक है। तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? हतोत्साहित करना, मतलब डिस्करेज, कि भाई साहब तेरे से कुछ नहीं हो सकता, तू तेरी ज़िंदगी में कर ही नहीं सकता, मतलब उसको डिस्करेज कर रही हैं वो। आप पड़ोसियों को नहीं सुना कि तेरे से कुछ हो ही नहीं सकता, तू क्या करेगा ज़िंदगी में, ये वो आपको डिस्करेज करने, लेकिन आपको डिस्करेज कभी नहीं होना, आपको उत्तेजित रखना है। उन उत्तेजित एक तरीके से इनसाइट का यूज हम नेगेटिव में भी करते हैं, पॉजिटिव में भी करते हैं, वो आपके ऑप्शन पर डिपेंड करेगा कि कैसे यूज कर कर दे रखा है एग्जामिनर ने, ठीक है। इसका प्रोहिबिटेड, ठीक है, डिस्करेज, रिस्ट्रेन, ये क्या हो गया, इसके एंटोनिम हो गए। अगला वर्ड क्या है? इंटेंसिल। इंटेंसिल क्या होता है? जानबूझकर, जानबूझकर।
जो कोई बात आप जानबूझकर आप किसी काम को कर रहे हैं, आपको पता है कि ये दूसरे के लिए गलत है, फिर भी आप जानबूझकर कर रहे हैं उस कार्य को, तो उसको बोलते हैं इंटेंशनल। अपनी इच्छा के अनुसार कर रहे हैं, जानबूझकर कर रहे हैं। इंटेंशियल, इन मतलब अपने अंदर, अपने अंदर सोच कर ये काम कर रहे हैं, मतलब जानबूझकर कर रहे हैं। तेरी जान को ये पता है कि तू ये काम कर रहा है, मतलब जानबूझकर कर रहा है। एक्सीडेंटल, गलती से हो गया अभी, क्या गलती से हो गया, मतलब तू ये काम करना नहीं चाहता था, हो गया। तू उसको धक्का नहीं देना चाहता था भीड़ में, लेकिन दे दिया, भीड़ इतनी थी कि दे दिया गया धक्का, ठीक है। तो क्या हो गया, एक्सीडेंटल हो गया, आकस्मिक हो गया, ठीक है। एक्सीडेंटल आप स्कूल लाइफ में आपने सुना होगा एक्सीडेंटल हॉलीडे, आकस्मिक अवकाश, ठीक है। अब अगला वर्ड क्या है, माइजरेबल। माइजरेबल क्या होता है, दुखी होता है। माइजरेबल क्या होता है, दुखी, सैड, ठीक है। इसका हैप्पी, चीयरफुल, जॉयफुल, जुबिलिएंट, जुबिलिएंट इसका क्या हो गया, जॉयफुल का सिनोनिम हो गया और माइजरेबल का एंटोनिम हो गया। अगला वर्ड क्या है, ओपेक्यू। ओपेक्यू मतलब अपारदर्शक। जो मिरर होता है वो टू टाइप का होता है, ओपेक्यू अपारदर्शी और पारदर्शक ट्रांसपेरेंट, जिसमें क्लियर आप देख सकते हैं। ओपेक्यू का मतलब वे, वेग्यू भी होता है, अस्पष्ट, अनक्लियर आप ये बोल सकते हैं। तो इसका एंटोनिम क्या होगा, ट्रांसपेरेंट और क्लियर क्या हो जाएगी, इसके एंटोनिम हो जाएगी, ठीक है। अगला वर्ड क्या है, ओवर्ट। ओवर्ट मतलब प्रत्यक्ष रूप से, प्रत्यक्ष रूप से सबके सामने निष्पक्ष चुनाव होते हैं। जैसे आप बोल सकते हैं ओवर्ट, खुलेआम। ओवर्ट का मतलब क्या होगा, खुलेआम, खुलेआम ये बोल सकते हैं कि इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा, हिडन, कंसेल। जो हमने पीछे वर्ड किया था वही इसके एंटोनिम में, मतलब छिपा हुआ, हाइड, ओवर्ट। रिवील, रिवील करना, ये भी इसका ओवर्ट का सिनोनिम है। ओवर्ट का क्या है, ये सिनोनिम है, रिवील करना, ठीक है। ये ओवर्ट का सिनोनिम है और इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा, हाइड और कंसाइल। ये तो एक ही वर्ड हो गया। अगला वर्ड क्या है, सप्रेस। सप्रेस ये पीछे हमने पढ़ा था डेंस। डेंस मतलब घना, उसका क्या ये एंटोनिम है, डेंस और एबुडेंट। एबुडेंट मतलब प्रचुर मात्रा में, प्रचुर मात्रा में, ठीक है। ये इसका हो गया सिनोनिम। अगला क्या, स्क्वेंडर। स्क्वेंडर मतलब फिजूल खर्ची, वो धन बर्बाद कर रहा है, मतलब एक्स्ट्रा वेजेंट है वो, एक्स्ट्रा वेजेंट, वेजेंट, ठीक है। इकोनॉमिकल, इकोनॉमिकल भी वर्ड आता है, तो इसका एंटोनिम में क्या आ जाएगा, माइजरेबल, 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 ठीक है। कंजूस व्यक्ति, स्किम्प, वर्ल्ड, स्विमिंग, सेविंग, सेविंग सॉरी सेविंग, ये क्या हो गई, इसके एंटोनिम हो गए। अगला वर्ड क्या है, अगला वर्ड है टेड्रिन, ट्रेडिशनल। ट्रेडिशनल क्या होता है, परंपरागत। परंपरागत स्रोत होते हैं, एक होता है गैर परंपरागत स्रोत होते हैं, ठीक है। गैर परंपरागत वो जो पीछे से चले आ रहे हैं, परंपरागत जो यहीं से। अनयूजुअल, मॉडर्न आधुनिक, मॉडर्न आधुनिक, अनयूजुअल, ठीक है। अगला वर्ड क्या है, ट्री ट्रीचरुअस, ट्रीचुअर, नमक हराम। नमक हराम साधारण बोलचाल में बोल सकते हैं, बोलते हैं ना हम, नमक हरामी व्यक्ति, तूने ये काम नहीं किया मेरा, यह वर्ड बोलते हैं, यूज करते हैं, ठीक है। तो ये क्या होगा, नमक हराम व्यक्ति, फेथ, फेथफुल, वफादार। इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा, जिस पर हम विश्वास कर सकते हैं, फेथफुल। और नमक हरामी व्यक्ति पर आप कभी विश्वास नहीं कर सकते, ठीक है। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी के साथ। जय हिंद, जय भारत। यदि वीडियो अच्छी लगी हो वो तो लाइक ज़रूर करना, एक अच्छा सा कमेंट ज़रूर करना, जिसको मेरे को मोटिवेश मोटिवेट में मोटिवेशन मिले कि मैं एक नया वीडियो अच्छे से तैयार करूं, और शेयर करना अपने ग्रुप में दोस्तों के साथ। और यह बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं आपको गारंटी के साथ कह सकता हूं कि हाई कोर्ट एलडीसी एग्जाम में वो कैब का जो सेक्शन होगा वो इससे बाहर नहीं जाएगा। मैं आपको स्क्रीनशॉट दिखा दूंगा बाद में, इससे बाहर नहीं जाने वाला, ठीक है। तो ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।